Friends, प्रिंस सर के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज मध्य प्रदेश जबलपुर उच्च न्यायालय में M P P S C के नए परीक्षा परिणामों को लेकर सुनवाई हुई। आप सभी को पता ही है कि M P P S C ने परीक्षा परिणामों को जारी करने के लिए एक नया फार्मूला ईजाद किया है, जिसमें कि सत्तासी प्रतिशत जो परिणाम है वो कंफर्म है और बचा हुआ तेरह प्रतिशत जो परिणाम है उसको प्रोविजनल लिस्ट बनाकर दो पार्ट में बांटा गया है, जिसमें कि एक पार्ट जो है वो तेरह प्रतिशत दिया गया अनरिजर्व्ड के अभ्यर्थियों को और बचा हुआ ओ बी सी के अभ्यर्थियों को। चूँकि ओ बी सी आरक्षण पर परिणाम पिछले कई सालों से नहीं आया है, इसलिए M P P S C ने परीक्षाओं के परिणाम जारी करने के लिए यह एक नया फार्मूला निकाला था, लेकिन अभ्यर्थी पुनः इन परिणामों से असंतुष्ट होकर पहुंच गए माननीय न्यायालय की शरण में। तो आज जो है क्या हुआ, कोर्ट का फैसला क्या रहा और क्या परीक्षाओं के परिणाम फिर से जारी होंगे, इस पर हम बात करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। डिस्क्रिप्शन में हमारे सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स दिए गए हैं उनकी लिंक्स पर क्लिक करके हमें ज्वाइन कर लें, क्योंकि आने वाली परीक्षाओं से संबंधित current affair, general awareness, test series, कक्षाएं, नोट्स सभी हम आपके लिए शेयर कर रहे हैं। और आपको ये देखना है कि ये जो कंटेंट हम शेयर कर रहे हैं ये कितना दमदार है, चाहे वो Test Series के क्वेश्चंस हों या फिर हमारे नोट्स हों या कक्षाओं में पढ़ाने का तरीका हो, आप पाएंगे कि क्वालिटी आपको भरपूर मिलेगी, जो कि आने वाली परीक्षाओं में आपकी मेरिट के लिए बहुत ही सहायक सिद्ध होगी। साथ ही प्रिंस सर का मार्गदर्शन nine six eight double five seven zero seven one two ये नंबर है, इस पर आप हमारा मार्गदर्शन प्राप्त करिए। हिंदी, अंग्रेजी सभी माध्यम के जो अभ्यर्थी हैं, दोनों माध्यमों के अभ्यर्थी प्रिंस सर के मार्गदर्शन में तैयारी कर रहे हैं, न केवल एम पी के बल्कि आसपास के स्टेट्स के भी। आप भी जुड़ जाइए। चलिए बात करते हैं आज की सुनवाई की। तो देखिए, आपको बता दें कि M P P S C ने जो परीक्षाओं के परिणाम जारी किए हैं दो हज़ार उन्नीस और इक्कीस, फिलहाल बीस को लेकर अभी पसोपेश की स्थिति है, क्योंकि अभी जो बीस का रिजल्ट है उसको लेकर आयोग मौन है। तो जो भी परीक्षाएं हैं जिस पर यह फार्मूला लगा है सत्तासी प्रतिशत तेरह प्रतिशत वाला, इसको लेकर आज सुनवाई थी। अभ्यर्थियों ने कहा कि M P P S C ने जो ये परिणाम जारी किया है इसमें नियमों का उल्लंघन है। मुख्य बिंदु अगर देखें तो यह है कि जो अलग से तेरह प्रतिशत वाली लिस्ट बनी है अनरिजर्व्ड वाली, उसमें कहा जा रहा है कि इसमें जो O B C, S C, S T यानी कि जो रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं उनको जगह नहीं दी गई है, ऐसा उनका कहना है अभ्यर्थियों का। और साथ ही यह भी कहा गया है कि परीक्षा के मध्य में जो है वो नियम नहीं बदले जा सकते, क्योंकि वर्तमान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि किसी भी परीक्षा का जो परिणाम है वो एक सौ तेरह प्रतिशत मानकर जारी किया जाए। तो इन्हीं बिंदुओं पर सुनवाई हुई। पक्ष विपक्ष ने अपने तर्क रखे, अपनी अपनी बातों के हिसाब से माननीय न्यायालय के समक्ष अपनी जो दलीलें हैं उनको रखने की कोशिश की और माननीय न्यायालय ने जो है अपने फैसले में क्या कहा वो आपको बता रहे हैं। इससे पहले आपको बता दें, आने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं की तैयारी के लिए Elite Studies Indore Prince sir के नोट्स, Test Series, कक्षाओं के सैंपल्स हम लगातार शेयर कर रहे हैं। आप हमें ज्वाइन करें, हमारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स की लिंक्स नीचे दी गई हैं और ये प्रिंस सर का कंटेंट है, इसमें आपको टू the point वही मिलेगा जो एग्जाम में पूछा जाता है। अननेसेसरी जो चीज़ें हैं वो हटा दी गई हैं, यानी कि अब आपको थोक के भाव में कंटेंट पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अब आपको वही पढ़ना है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। और ये हमारा all in one study package है, या आप अपने दोस्तों, मित्रों, सहपाठियों को, संबंधी जनों को बता सकते हैं। इसमें व्यापम के सारे विषय कवर हैं, चाहे वो सामान्य ज्ञान हो, विज्ञान हो, कंप्यूटर हो, प्रबंधन हो, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, तार्किक योग्यता हो। और इसके साथ हमारी जो Test Series है वो बिल्कुल फ्री दी जा रही है। तो आप सभी व्यापम की तैयारी के लिए ये all in one study package ज़रूर ऑर्डर करें। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर आज हुआ क्या। देखिए, जो बात है मैंने आपको बता दी कि सुनवाई हुई, दलीलें रखी गई, पक्ष और विपक्ष की तरफ से अपने जो भी आ, कहना चाहिए पॉइंट्स हैं वो रखे गए। अब माननीय अदालत ने जो है वो अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, यानी कि आप कह सकते हैं कि आने वाले दो चार दिनों में यह फैसला अपलोड हो जाएगा। और बात वही है कि अगर फैसला जो है कहना चाहिए एक तरह से आप सभी जानते हैं कि अगर सत्तासी तेरह तेरह प्रतिशत का ये जो फार्मूला M P P S C ने ईजाद किया है, जो कि बताया जा रहा है कि दो हज़ार पंद्रह के जो नियम हैं उनका उल्लंघन है, तो अगर इस तरह से माननीय अदालत इसको कंसीडर करता है, चूँकि अब ये अदालत के ऊपर है, फिर भी हम एक संभावना जो है वो जता रहे हैं कि अगर ये नियमों का उल्लंघन माना जाता है तो क्या फिर परीक्षाओं के परिणाम बदले जाएंगे, और अगर नहीं माना जाता है तो फिर क्या परीक्षाओं के परिणाम यही रहेंगे। तो इन सभी सवालों का जवाब जो है आपको जैसे ही फैसला अपलोड होगा तुरंत दे दिया जाएगा। वैसे जहाँ तक ओपिनियन की बात करें तो यही है कि सत्तासी तेरह तेरह प्रतिशत का जो ये नया फार्मूला है जैसे ही लाया गया था, माननीय न्यायालय का फैसला कुछ भी हो, लेकिन मुझे बड़ा सरप्राइज़ हुआ एकदम से, और मुझे ये लगा कि चूँकि माननीय सर्वोच्च न्यायालय की गाइडलाइन है कि रूल्स जो हैं वो खेल के बीच में नहीं बदले जाते हैं, ये पहले तय कर लिए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे ये संशय हुआ कि ऐसा नहीं होना था। लेकिन ठीक है, चूँकि परीक्षाओं के परिणाम रुके हुए थे, वो जारी होने लगे, इसलिए ये था कि अगर अभ्यर्थियों को स्वीकार्य है तो फिर हमें स्वीकार करने में क्या प्रॉब्लम है। तो खैर ये अदालत के ऊपर छोड़ देते हैं कि उनका फैसला क्या रहता है। लेकिन मैं ये बात कहना चाहूँगा कि कहीं भी कोई रूल ऐसा नहीं है कि परीक्षाओं के परिणाम एक सौ तेरह प्रतिशत पर जारी किए जाएं। बाकी देखते हैं क्या होता है। बने रहिए हमारे चैनल पर, वीडियो के लिंक शेयर कर देना। और ये Test Series शुरू हो रही है। टेस्ट में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो होते हैं प्रश्न, प्रश्नों का स्तर। आपने इतनी तैयारी की है, सब कुछ पढ़ाई लिखाई की है, लेकिन जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे वो वही होंगे जो एग्ज़ाम में आते हैं या आए हैं, या आप ये कह लीजिए कि उन्हीं के इक्विवेलेंट। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी पढ़ाई का स्तर क्या है। एक अच्छा मूल्यांकन आप कर पाएंगे और सुधार कर पाएंगे, क्योंकि बिना मूल्यांकन के ना तो मंजिल मिलती है और ना ही सफलता। बने रहिए, धन्यवाद।